आज के बिजनस मोटिवेशन है अरजुन की तरह हैं अपने लक्षे पर फोकस करें आपको नहीं लगेगा कोई काम और संभव एक बर क्या होता है कि गुरू दुरुणाचारे ने एक-एक करके भीम नकुल सहदेव को आगे बुलाया और उनके हाथों में तीर कमान थमाकर वहीं सवाल किया तो लेकर उनके जवाब से गुरु दुरुणाचारे असहमत हुए और धनुश बाण वापिस ले लिया तो अंत में उन्होंने अरजुन को बुलाया और धनुश बाण दे करके प्रश्न किया तब अरजुन ने निशाना साथते हुए कहा कि मुझे मचली की आँखों की जिवाए कुछ नहीं दिख रहा है जवाब सुनकर गुरु दुरुण समझ गए कि अरजुन ही मचली की आँख पर सही निशाना साथ सकते हैं और वही हुआ दरसल दुरुणाचारे ने देख लिया था कि अरजुन के सबी भाई लक्षे के बजाए दूसरी चीजों पर ध्यान केंद्रित कर रहे थे इसलिए जब उनके पूछने पर अरजुन ने बताया कि उनकी निगाहें सिर्फ मचली पर हैं तो दुरुणाचारे समझ गए कि अरजुन ने लक्षे को पकड़ लिया है इसलिए उनकी सफलता निश्चित है ठीक इसी तरह से जिन्दगी के किसी भी शेत्र में अगर आपको कोई सफलता अर्चित करनी है तो आपको अपने गोल पर ही फोकस करना होगा जिन्दगी का अनंद तभी आता है जब जिन्दगी का कोई मकसद हो आपका अस्तित्व आपकी पहचान तभी कायम रहती है जब आप किसी तार्गेट को लेकर जीते हैं और मन्जिल की और अग्रसर रहते हैं लेकिन क्या हम सभी किसी लक्षे के साथ जिन्दगी जी रहे हैं आज बामुश्किल लोग हैं जो लक्षियों को हासिल करने के लिए बहुत कोशिश करते हैं और बाकी लोग तो बस खाने पीने और रोटीन कामों में मश्रूफ रहकर जैसे तैसे जिन्दगी गुजारते हैं और सही माइनों में जिन्दगी वही जीता है जिसने कुछ हासिल करने के लिए जिन्दगी में कुछ तार्गिट्स बना करके रखे हुए हैं जिसे हासिल करने के लिए वो कुछ भी कर गुजरने को तयार होता है वो अपने सपनों के लिए जीता है अपने सपने के साधनों का खुद जुगाड करता है उसकी हर पल यही कोशिश रहती है कि वो अपने टार्गिट्स अपनी मंजिल को कैसे हासिल करें ताकि दुनिया में उसकी अपनी पहचान स्थापित हो देखो टार्गिट्स का पहले से डिसाइड होने से आप भटकते नहीं हैं क्योंकि आपको पता रहता है कि आपको करना क्या है आप हासिल क्या करना चाते है इस बात का एहसास होते ही टार्गिट्स को पाने का सही मार्ग पता चल जाता है और इस तरह से वो उन लोगों से काफी आगे निकल जाता है जो बिना टार्गिट्स के आगे बढ़ते रहते हैं और लास्ट में टार्गेट को लेकर चलने वाले की जीत होती है ऐसे लोगों की भी कमी नहीं है जो अपने टार्गेट्स के प्रतिक गंभीरता से उसको शो करते हैं और इसके बाद वो रुटीन वाली लाइफ जीने लगते हैं इस समस्या का समाधान कुछ किया जा सकता है आपने जो टार्गेट्स तै किया है उस पर काम करने के बाद उसे अपने कमरे में ऐसी जगा टांग दें जहांपर सुबह आप जाते हों कुछ दिनों के बाद आपको इसकी आदत सी पढ़ जाएगी अब रात को सोते समय अपने उस नोट को फिर से देखें जिस पर आपने लक्षे लिखा हुआ है और इसके बाद आप खुद से पूरे करने हैं और पुछें कि इस लक्षे को लेकर आपने अब तक क्या किया है ऐसा करने से आपकी अंतर आत्मा आपको बार बार अपने लक्षे का ध्यान दिलाएगी और आप लास्ट में अपने लक्षे को पाने में काम्याब हो ही जाएगे